Hello students, good morning, subject English और आज का हमारा टोपिक है, यह है learning skills, page number 23, my house, we all live in a house, हम सभी घर में रहते हैं, we call it home, हम इसे home बुलाते हैं, घर बुलाते हैं, यह home is very beautiful place to live in, यह क्या है, home क्या है, एक बहुत ही सुन्दर स्थान है, जहां हम रहते हैं, रहने के लिए यह look and learn these things in a house योगर में, जो भी चीज़े होती है, उनको देखो और उनको सीखो, ठीक है, डूर, डी डवलो ओर, डूर, डूर में क्या होता है, डूर में होता है, दरवाज़ा, विंडो, यह क्या होती है, खिडकी, फैन, पंखा, टेलिविजन, यह टीवी होता है, क्लॉक, यह गड़ी होती है, बुक, शेफ, यह यहाँ पर बुक्स रखते हैं, वो अलमारी होती है, वाजमीन होता है, फूलदान, कर्टेन, होते हैं, परदे, प्लांट, पौधे, टेलिफोन, सोफा, कारपेट होता है, जो निचे विशाते हैं, आगे है, पेस नमबर ट्वंटी फोर, कुशन, जो सोफ पर रखते हैं, हम तकिया होता है, जो टेबल, मेज, कूलर होता है, और क्योंता है, घर में लेंप होता है, बैड होता है, यह उपर मैट्रेस होती है, चद्दर बगरा, पिलो होता है, यह तकिया, ठीक है, चेयर्स, कुर्सियां होती है, डाइनिंग टेबल, डाइनिंग टे शेशा, ड्रैसिंग टीवल, यहां पर हम त्यार होते हैं, कपबोर्ड, यह अलमारी होती है, यहां पर हम कपड़े रखती हैं, और आगे दिया है, लेटस आंसवर, यह कोस्टन दिये गए हैं, और हमें इंका आंसवर दिना है, We live in a forest house, हम house में रहते हैं, यह forest में, house में रहते हैं forest jungle में नहीं रहते हैं we sleep on the chair या bed हम bed पर सोते हैं we sit on the sofa या कप बोड़ा मालमारी पर बैठते हैं sofa पर we see cartoons on coolers या television हम cartoon कहां देखते हैं television में तो आज के लिए इतना ही thanks and have a nice day